क्लॉग पोर्स, डलनेस जैसी स्किन प्रॉब्लम्स होती है प्रदूषण और बहुत सारी वजह से, पर ये नेचुरल इंग्रेडिएंट्स और प्रोडक्ट्स आपको इनसे लड़ने में मदद ज़रूर करेंगे। आपकी त्वचा मुलायम और अच्छी तभी बनी रहेगी जब आप रोज़ाना स्किन क्लेंजिंग रूटीन फॉलो करेंगे। अपने क्लेंजिंग खेल को आगे बढ़ाएं सही फेस वॉश का इस्तेमाल करके और पाएं दमकती त्वचा। चेहरे को सिर्फ पानी या बिना प्रोडक्ट से धोने से चेहरा ड्राई हो जाता है, तो ऐसा फेस वॉश इस्तेमाल करें जो धूल मिट्टी को निकालें और स्किन के पी एच लेवल को बनाए रखें। क्लेंजिंग करने से पहले हाथों को अच्छे से धो लें, फिर थोड़ा हल्के गर्म पानी से मुंह धो लें और Nivea Milk Delight rose water face wash को लें। यह गाढ़ा होता है, इसमें मौजूद छोटे दाने पोर्स को अनक्लॉग करके धूल मिट्टी को साफ करते हैं। cleanser को हाथों के बीच में फोम बनाएं, फिर चेहरे पे सर्कुलर मोशंस में लगाएं। सही तरीके से मसाज करना ज़रूरी है क्योंकि इससे ब्लड सर्कुलेशन होता है और त्वचा की रंगत निखरती है। यह स्किन को बनाता है कोमल और मुलायम। गलत तरीके से साफ करने से चेहरा ड्राई और टाइट बन सकता है, तो चेहरे को ध्यान से धोएं। दिन में दो बार चेहरा धोना चाहिए, एक बार सुबह और एक बार रात को सोने से पहले। उससे ज़्यादा बार धोने से चेहरे के नेचुरल ऑयल निकल जाते हैं और त्वचा और भी ज़्यादा ड्राई हो जाती है। एक बार मसाज हो जाए तो चेहरे को ठंडे या सादे पानी से धो लें। गर्म पानी इस्तेमाल न करें क्योंकि ये आपकी त्वचा को ठंडा करने के बजाय उसमें और ज़्यादा जलन पैदा करेगा। यह जेंटल cleanser आपके चेहरे को साफ करेगा सीबम और धूल मिट्टी से और देगा चमकती हुई त्वचा। तौलिए से पैट ड्राई करें और आपकी त्वचा के लिए सही मॉइस्चराइज़र लगाएं। हर त्वचा अलग होती है और इसलिए जो आपकी त्वचा को सूट करे वैसा cleanser लेना चाहिए। अगर आपकी त्वचा सेंसिटिव है तो ऐसा फेस वॉश चुनें जो त्वचा की जलन को कम करें, जैसे Nivea's Milk Delights Caring Rose Water face wash. अगर आपकी त्वचा ऑयली है तो ऐसा फेस वॉश चुनें जो त्वचा से सीबम के प्रोडक्शन को रोके और धूल मिट्टी को साफ करें। अगर आपकी त्वचा ड्राई है तो मॉइस्चराइजिंग प्रॉपर्टीज़ वाला ही फेस वॉश चुनें, जैसे शहद। और अगर आपकी त्वचा नॉर्मल हो तो ऐसा प्रोडक्ट चुनें जो त्वचा को अंदर से पोषण दे। अब जब आप जान चुके हैं कि क्लेंजिंग कैसे करते हैं तो इन नुस्खों को अपनाकर अपनी स्किन को बेहतर और खूबसूरत बनाएं। हम जल्द ही वापस आएंगे कुछ बढ़िया टिप्स के साथ। Until then, stay tuned and stay glamorous.